नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे इंट्राडे ट्रेडिंग के बारे में। और आज के इस वीडियो में हम आपको एक Indicator भी दिखाएंगे जो आप इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि आजकल की मार्केट की जो सिचुएशन है, उस सिचुएशन में पोजिशनल ट्रेडिंग करना या एनआरएमएल की जो ट्रेड्स लेना, वो दो तरीके से बहुत टफ हो गया है। पहली वजह तो यही है कि आजकल जो मार्केट के हालात हैं या कोरोना का जो अभी यहाँ पर प्रकोप फैला हुआ है, उस प्रकोप को चलते हुए काफ़ी सारे क्राइसिस मार्केट में आ रहे हैं। लेवल पता नहीं चल पाता, कभी मार्केट बहुत ज़्यादा गैप्स में गैप अप हो जाती है, कभी गैप डाउन हो जाती है। तो एक आइडिया नहीं मिल पा रहा पोजिशनल Traders को कि किस तरफ ट्रेड करना उनके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा या किस तरफ ट्रेड करने से उन्हें मुनाफा मिल सकता है। तो दूसरा इसका एक रीज़न ये भी है कि आजकल जिस तरीके के हालात मैंने आपको बताया मार्केट के हैं, उससे ब्रोकर्स भी काफ़ी डरे हुए हैं। अभी रिसेंटली आप सभी ने देखा होगा कि क्रूड ऑयल का जो क्रूड ऑयल का वैल्यू इतना कम हो गया था, जिसकी वजह से ब्रोकर्स बहुत ज़्यादा डर गए हैं और मार्जिन्स उन्होंने काफ़ी बढ़ा दिए हैं। जैसे क्रूड ऑयल के मार्जिन की बात करें तो आजकल हंड्रेड परसेंट मार्जिन वो लोग ले रहे हैं नॉर्मल ट्रेड्स करने के लिए। तीन लाख का मार्जिन हर कोई ले रहा है नॉर्मल ट्रेडिंग करने के लिए। वहाँ हमारे पास ट्रेडिंग करने के लिए एक ही ज़रिया बचा है, वो है इंट्राडे बेस्ड ट्रेडिंग करना। दूसरा ज़रिया ये है कि आप वो ऑप्शंस में या किसी ऐसी चीज़ में ट्रेड कर सकते हैं जहाँ कम मार्जिन में आपको प्रॉफिटेबिलिटी मिलने के चांसेस हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे इंट्राडे ट्रेडिंग के बारे में, जो कि स्टॉक फ्यूचर्स या स्टॉक कैश या कमोडिटीज़ के लिए आप कर सकते हैं। तो कमोडिटी मार्केट में यानी Mcx Market में ट्रेडिंग करने का एक फ़ायदा ये भी है कि मार्केट जो है सुबह नौ से ग्यारह तीस तक चलती है, तो एक अच्छा खासा टाइम मिल जाता है वर्किंग पीपल्स को भी ट्रेडिंग करने का कि वो अपना ऑफिस से आके भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है यहाँ पर ट्रेडिंग करने के लिए। तो इसमें इंट्राडे ट्रेडिंग का क्या रोल है रहेगा और Indicator किस तरीके से परफॉर्म करेगा, उसके बारे में दोस्तों थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आप अपनी चार्ट स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, एक चार्ट खोला हुआ है मैंने, जो कि बैंक निफ्टी का चार्ट है पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम का। इसमें दोस्तों हमारे पास जो Indicator है जिसका नाम है ईगल ट्रेडिंग सिस्टम। बेसिकली मैं आपको इसकी वर्किंग के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि ये एक प्राइस रेंज ब्रेकआउट पर ट्रेड करता है। किसी भी इंडिकेटर्स या मूविंग एवरेज या ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर्स को हमने फॉलो नहीं किया है इस इंडिकेटर में या इस स्ट्रेटजी के अंदर। हमने सिर्फ प्राइस एक्शन को ध्यान में दिया है, क्योंकि प्राइस एक्शन हमें एक अर्ली एंट्री देता है। हमेशा आपको प्राइस एक्शन वाली स्ट्रेटजी में जल्दी एंट्री मिल जाती है किसी भी ट्रेड को करने के लिए। तो इसमें हमने इस्तेमाल किया है प्राइस एक्शन का, जिसमें कि एक रेंज ब्रेकआउट को हम कंसीडर करते हैं और जैसे ही कोई रेंज ब्रेकआउट होता है तो हम सिग्नल्स यहाँ पर जनरेट कर देते हैं और उस सिग्नल्स के ऊपर आप ट्रेडिंग करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा समय न गवाते हुए इस वीडियो को आगे शुरू करता हूँ और आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप इस स्ट्रेटजी में यानी कि ईगल ट्रेडिंग सिस्टम के अंदर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। दोस्तों सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ इस स्ट्रेटजी का कि किस तरीके से इसका वर्किंग रहेगा। वर्किंग ये है कि दिन में आपको सिर्फ एक सिग्नल लेना है, एक ही सिग्नल पे ट्रेड करना है। अगर कोई रिवर्स सिग्नल आ जाता है, अगर उसका अपोजिट सिग्नल आ जाता है तो आपको ट्रेड से एग्जिट कर देना है और उस दिन कोई ट्रेड नहीं लेना है। एक कोई भी ट्रेड आप ले सकते हैं और मार्केट क्लोजिंग होने से पहले उस ट्रेड को आप ख़त्म कर दीजिए। उससे आपको पता लग जाएगा कि क्या प्रॉफिटेबिलिटी आपको मिल रही है, अच्छा खासा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। दूसरी चीज़ मैंने बताया कि स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दोस्तों आपको स्टॉप लॉस नहीं लेना है, बिल्कुल आपको स्टॉप लॉस लेना है, लेकिन आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, अगर रिवर्स सिग्नल आता है तो वो आपका स्टॉप लॉस रहेगा। इस तरीके से हम स्ट्रेटजी को लेके चलेंगे, इस तरीके से हम प्रॉफिटेबिलिटी का भी कंसीडर करेंगे, क्या प्रॉफिटेबिलिटी मिल रही है, किस तरीके से आ रहा है। इसमें आपको दो चीज़ों का फ़ायदा होगा दोस्तों, या तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा या आप नो प्रॉफिट लो लॉस या फिर एक बहुत छोटे से लॉस पे अपनी पोजीशंस को एग्जिट कर देंगे और उस दिन के लिए आपको प्रॉफिट तो नहीं मिलेगा लेकिन आपका नुकसान भी नहीं होगा। क्योंकि पोजिशनल ट्रेडिंग करने में आपको पता ही है कि आजकल जो गैप्स हैं उनके चलते कभी भी पता नहीं चलता। अगर आप आज ट्रेड ले गए और कल को वो क्रूड ऑयल हो गया या बैंक निफ्टी हो गया, हज़ार पॉइंट पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर नीचे खुल जाती है तो वहाँ पर एक अच्छा खासा लॉस हमें देखने को मिल जाता है। उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ ट्रेडिंग में आगे आ जाती हैं। तो इसमें हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि जिस तरीके के सिग्नल्स आप देख रहे हैं, जैसे ये जो है कल का सिग्नल है, फ्राइडे का सिग्नल है, जिसमें हमें एक सिग्नल मिला, ऊपर हमें वैल्यू लिखी हुई है कितने पे सिग्नल आया, मार्केट क्लोज होते होते आठ नौ पॉइंट के आसपास ही प्रॉफिट मिल पाया, तो हमारा नुकसान नहीं हुआ, ये सबसे बड़ी बात यहाँ पर आप देख सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है, एक सिग्नल आया यहाँ पर, नेक्स्ट सिग्नल, इसमें जो हम देख सकते हैं कि नीचे मार्केट 130 पॉइंट के आसपास तक डाउन गई थी। अगर हम चाहते हैं अपना प्रॉफिट बुक करना, अर्ली प्रॉफिट जो इंट्राडे Traders हैं वो बुक कर सकते हैं, और जो नहीं चाहते उनके लिए सिंपल सा फंडा कि वो मार्केट क्लोज होने से एक दो कैंडल पहले या एक कैंडल पहले अपनी पोजीशन निकाल देंगे, वहाँ पर भी उनको 20-25 पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट मिल जाएगा, जिससे कि उनकी ब्रोकरेज जो है वो निकल जाएगी, लॉस नहीं होगा।
तीसरे दिन की बात करते हैं, तीसरे दिन जब बाय का सिग्नल आया उसके बाद मार्केट रिवर्स नहीं हुई और मार्केट वन साइडेड मूव देती हुई लास्ट की कैंडल पे बात करेंगे तो 400 पॉइंट का प्रॉफिट हमें दे के मार्केट चली गई। तो ये एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमें मिल गया। दो दिन हमें नुकसान भी नहीं हुआ और तीसरे दिन हमें प्रॉफिट मिला। ऐसे ही चौथे दिन की अगर बात करें तो चौथे दिन में भी जो ट्रेड आया, जो सिग्नल आया दोस्तों, उस सिग्नल में हमें क्या हुआ, उस सिग्नल में हमें लास्ट कैंडल तक जाने से एक, एक कैंडल पहले की जो बात करेंगे उस कैंडल पे 173 पॉइंट का प्रॉफिट मिला हमें और ये प्रॉफिट भी हम बुक करके निकल सकते हैं। उससे पिछले दिन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर दो सिग्नल आए, जैसे मैंने आपको बताया कि जिस दिन आपको दो सिग्नल मिले आप ट्रेड से बाहर हो सकते हो। यहाँ पर ट्रेड से बाहर होने पे हमें 250 पॉइंट के आसपास का नुकसान झेलना पड़ा। उससे पिछले दिन की बात करूँ तो उससे पिछले दिन भी आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है वो डाउन गया और डाउन जाने के बाद लास्ट कैंडल के ओपन होने पे आपको ज़्यादा नहीं तो सिर्फ तीस, पच्चीस से तीस पॉइंट का नुकसान हुआ। उससे अगले दिन की बात करेंगे तो उससे अगले दिन भी अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको बाय का सिग्नल मिला और बाय के सिग्नल में आपको एक सौ बीस रुपये के आसपास का प्रॉफिट यहाँ पर मिल जाता है। उससे पिछले दिन की तरफ जाएंगे तो उससे पिछले दिन में दोस्तों आप देख सकते हो कि जो प्रॉफिट था वो काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट मिला हमें। सेल के सिग्नल पे जाने के बाद सात सौ साढ़े सात सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिला। ये मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों 24 जून से लेके अभी तक का डेटा, और 24 जून से अभी तक के डेटा में आप देख देख पाएंगे कि यहाँ पर जो सिग्नल्स हमें मिले हैं उनमें क्या प्रॉफिटेबिलिटी रही है। दूसरा एक चीज़ और बताता हूँ, जो लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, छोटी-छोटी ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं, जो जल्दी से निकलना 50-40 पॉइंट लेना पसंद करते हैं, वो भी इस इंडिकेटर में आराम से काम कर सकते हैं। काम करके प्रॉफिट मिलने पर अपनी पोजीशंस को एग्जिट कर सकते हैं। और एक सीधा साधा मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ दोस्तों, आप नॉर्मली आप कोई ट्रेडिंग करते हैं, आप अपनी मर्जी से ट्रेडिंग करते हैं, कोई कई बार लोग चार्ट्स भी वॉच करते हैं, कई बार लोग चार्ट्स वॉच नहीं करते, किसी की सलाह पे ट्रेडिंग करते हैं, टिप्स लेते हैं एडवाइजरीज की या सब, उसमें आपको पता नहीं होता कि क्या स्टॉप लॉस है, किस तरीके से ट्रेड करना है, किस लेवल पे उन्होंने ट्रेडिंग दिया, मतलब सिग्नल दिया है और किस लेवल से हमें आगे बढ़ना होगा, वो कुछ हमें पता नहीं होता। लेकिन चार्टिंग जब आप करते हो, चार्ट्स जब आप यूज़ करते हो, तो आपको प्रॉपर इस चीज़ का आइडिया मिल जाता है कि किस तरीके से सिग्नल आ रहे हैं, किस तरीके से आपको ट्रेड मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आप ये वाला ईगल ट्रेडिंग सिस्टम का डेमोन्स्ट्रेशन लेना चाहते हो या इसकी सर्विस परचेज करना चाहते हो तो आप परचेज कर सकते हो। ट्रिपल नाइन पर मंथ का चार्ज रहेगा इसमें। देखिए दोस्तों, नॉर्मली आप कोई चार्टिंग software परचेज करते हैं तो आराम से आपको हज़ार दो हज़ार रुपये पर मंथ आपको पे करना पड़ता है। तीस चालीस पचास साठ हज़ार के, पचास से साठ हज़ार तक के सालाना सॉफ्टवेयर्स आपको मिलते हैं। इसमें आपको सिर्फ बारह हज़ार रुपये पे करने होंगे सालाना, और इसमें आपको साथ में डेटा फीड की सर्विस भी मिल जाती है, जिसमें कि आपको कोई एक्सटर्नल डेटा कहीं से भी किसी तरीके का परचेज नहीं करना, डेटा के साथ ये सर्विस आपको मिलेगी। आप चाहें तो डेमोन्स्ट्रेशन ले सकते हैं, दो दिन का डेमोन्स्ट्रेशन फ्री है। आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। W W W dot M C X sure gain dot com हमारी वेबसाइट है। तो दोस्तों देर मत कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए, फॉर्म फिल करिए ताकि हम आपको डेमो के लिए कॉल कर सकें। दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy trading.